नमस्कार आप सबी का स्वागत है, आप देख रहें जीबिनपेणी 4 और मैं हूँ आपके साथ सम्रिद्धिक उशिक शनिवार को दिल्ली के 14 पंडित मार्ग स्थित भाजपा दिल्ली प्रदेश मुख्याले में दिल्ली विधानसबा में भाजपा के नेता प्रतिपक्ष राम सिंग भिदूडी ने एक प्रेस वारता करते हुए दिल्ली सरकार पर भारत के समिधान के उलंगन का आरोप लगाते हुए कहा कि उन्होंने तीन दिन का सदन का सत्र बुलाये है स्विधान का उलंगन करके दिल्ली सरकार ने दिल्ली विधान सवा का तीन दिन के लिए सत्र बुलाया है हमारा स्विधान या जो संसद ने दिल्ली विधान सवा के लिए कानून और नियम बनाए है तो कानून और नियम ये कहते हैं कि एक साल में दिल्ली विधान सवा का बजट सेशन भी होगा मांसून सेशन भी होगा और विंटर सेशन भी होगा और जब ये सेशन आयुजित किये जाएंगे तो इन में कोश्चन वर्ष भी होगे और अनेक विश्व पर पक्स विपक्स यदि चर्चा करना चाहता है तो चर्चा की भी अनुमती विधायकों को दी जाएगी बड़ी हरानी की बात है कि यो तीन दिन के लिए सत्र बुलाया गया है इसमें ना तो कोश्चन में रखा गया है हम अर्बिंद केजरिवाल से पूछना चाहते हैं कि जो विधायकों का सविधानी कदिकार है सविधान ने दिया है कि जब सत्र होगा तो उसमें कोश्चन ओवर मस्ट है कोश्चन ओवर नहीं रखा गया है और जब विपक्स की उससे अलाग अलग मुद्दों पर चर्चा मांगी जाती है तो उसकी अनुमती नहीं दी जाती है मैं दिल्नी विधान सबा के स्पीकर से मांग करता हो कि ये सेसल तीम दिन से बढ़ा कर कम से कम दस दिन का किया जाए अभी के लिए बस इतना ही देश और दुनिया की तमाम खबरों के लिए देखते रहें GBN24